तो आज मैं बात करना वाला हूँ दिगज एक आई-टी सेक्टर के बारे में जो आज निप्टी-फिप्टी का सबसे टॉप रैंकिंग में जिसका नाम आज के दिन सामिल हुआ है तो उसके बारे मैं आज बात करूँगा क्यूए कुश तो आइटी डिगज आइप आइटी कि एक आइटी कंपानी भी कह सकते हैं और एक दिगज कमपानी भी कह सकते हैं इंडिया का फोर्थ लार्जेस्ट आईटी सेक्टर कमपानी है एसेल टेक तो एसेल टेक के बारे में बात करूंगा क्योंकि दो दिन से कुछ इस कमपानी के ऊपर कुछ पॉसिटिविटी निउस है तो उसके फाइदा आज के दिन जानकारी आपके पास नहीं होगा और जानकारी जिस चीज का नहीं होगा वो चीज आपके लिए बहुत फ्यूचर में खत्रा बन सकते हैं इसलिए आपको हमेसा अपडेट रहना होगा स्टॉक मार्केट के हर डीटेल्स डेटा को आपको चेक करना होगा देखिए कहां से ड पूरा दिन का 10 से 15 मिनिट है तो आप मेरा वीडियो देख लीजिए वहां से आपको बहुत कुछ सीखने को और जानने को मिलेगा तो अचलो फटाफट देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में तो वीडियो सुरू करने से पहले ही कहूंगा अभी तक आपने इस चैनल को स कर सकते हैं और आप हमारा फ्री ओप टेलिग्रम चैनल को भी जॉइन कर सकते हैं तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में तो यहां पर देख सकते हैं आज के दिन करीबन 4% तक तेजी 4% से भी जादा मार्केट जब स्टार्ट हुआ पिछले दिन का क्लोजिंग एक तक मार्केट है नग्षटिंग में स्टार्ट हुआ पिछले दिन का जो कलोजिंग था ओहां पे भी टास्ट स्टार्ट हुआ। उसके बाद देखें किस तरीके से हैं ग्रोध यहां पर देखने को मिला किस तरीके से तेजी इस तेजी के पीछे कारण तो जुरूर है मै बहुत सारे लेकर चल रहा है उतना momentum नहीं है उतना high level का performance भी नहीं है high down level का performance भी नहीं है एक side basis pattern आपको देखने को मिलेगा nifty और sensex में तो इसी लिए आज के दिन देखिए advance जितना है decline भी देखने को मिलेगा उसी तरीके से performance यहाँ पर decline के पास भी है तो जितने सरे advances है तो उन में से आज के दिन सबसे उपर जो खड़ा होके रहे है वो है SL Tech अब सभी जानते हैं इंडिया का fourth largest IT sector company है तो इस company के बारे में बात करूँ तो आप जोरूद देखेंगे यहाँ पर जितने सारे IT sector है वहाँ पर आप देख सकते हैं टॉप ranking है TCS अभी फिलाल 52 का हाई के नजदिग है SL Tech भी 52 का हाई के नजदिग है और उसके साथ आप बागी के इनफोसीज भी है वीप्रो भी है एक महंद्र भी है तो सारे के सारे IT sector यहाँ पर सारे के सारे IT sector दिगज company है और IT sector का तो मतलब सबसे ज़्यादा पारफरमेंस जी सेक्टर को देखने को मिला है वो है IT sector कोरूना क के बाद IT sector में सबसे ज़्यादा पारफरमेंस अच्छा हो हो चुक है क्योंकि IT के उपर ही सारे के सारे खेल चल रहा है तो आज में बात करने माला हो SL Tech के बारे में क्योंकि SL Tech आज के दिन करीवन 52 पॉइंट का तेजी देखने को मिला 4% से ज़्यादा तो इसके पीछे reason का ह अब को दिखाऊंगा उससे पहले आप इस company के बारे में कुछ details आपको देखा दूँ आज के दिन company का जो delivery है करीवन 50 वर्सन तक delivery उठाए गया है इतना वड़ा delivery उठाए जा रहा है उसके पीछे तो कारण होगा जो कारण है उस कारण को अभी आपको दिखा देता हो तो य तो 14 जन्वरी इस date को आप वियाद रखना उस date में इस company में कुछ हल्चल देखने को जोरू मिल सकता है तो मुझे जो लग रहा है पहले से ही एक तेजी आपको पहले से ही एक तेजी देखने को मिला है उसके पीछे जो reason है result बहुत अच्छा खासा आने वाला है लेके हमेश तो हमें एही data को check करते रहता हूँ जितने सारे quarters आते हैं उस quarter से पहले कोई भी stock अगर अच्छा खासा performance कर रहा है तो सोच लेना वह company का performance जावदस हो चुके है मतलब quarter का result अच्छा खासा हो चुके है उसी का नजर यह आपको देखने को मिला है तो यह था बड़ा कारण उस है acquisition कितना मतलग acquire कर रहा है कितना 551 stake वो भी दूसरे company को तो इस तरीक से news obviously positive होते है और उस तरीक से news के लिए ही company के उपर performance इतना अच्छा खासा देखने को मिलता है company के performance के बारे में कुछ जानकर यह आपको देने से पहले मैं technical chart के बारे में कुछ data आपको देखना चाता तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ वीकली यहाँ चैंडल आपको सामने रख चुका हो देखिए यहाँ पर जो top level था यहाँ पर जो high था करीबन one hundred sorry one thousand three hundred seventy six to five इस तरीके से कुछ level था उसके बाद देखिए वहारी भार कम गिरावाट यहाँ पर देखने को मिला था और उस बाद जो इस जो level हैं जो support level था उस level को यहाँ पर देखिए बहुत सारे support यहाँ आपको देखने को मिलेगा आपको support अब देखा देता हूं हाँ आप देखिए कितना बार यहाँ पर support को touch किया उस support को a strong by level में buy हुआ एक strong by level में यहापे breakout हुआ तो उस breakout के बाद ही यहापे आपको जवद्दस तेजी कहा है तो मुझे लगता है तो यहापे मतलब एक दिन का चार्ट पटन उपन कर दू तो देखिए एक अच्छा का सा momentum यहापे आपको देखने को मिलेगा आज के दिन का जो candle है वो बहुत अच था बहुत ज़्यादा volume वो भी buying volume मतलब एक buying पेसा पहले से ही आ चुके थे और उसी का नजर है आप अच्छा का सा तेजी देखने को मिला है मुझे लगता है पिछले जो previous जो high था उस legal को अगर cross करता है तो एक बहुत बड़ा momentum आपको देखने को मिलेगा तो देखिए यह मेरा technical chart है और मतलब मेरा analysis है आप खुद के analysis भी लगा सकते है और short term trading और long term trading के लिए आप उसके लिए सोचिए तो मैं यहापे जो चीज़ आपको दिखाने वाला हूँ मैं यहापे long term के लिए इस company के बारे में बात करने वाला हूँ तो company के जो performance है करीबन 3.5 लाग से भी ज high था 1378 और low था 890 देंकि बहुत सारे दोस price range को देखकर ही भाग जाते है क्योंकि उसको लगता है price इतना high है इस high price में में क्या खरीदरी करूं यह इस type company में आप कभी भी कोई भी time में निवेस कर सकते है क्योंकि इसका company का face value देखिए 2 रूपिया है company dividend भी दे चुके है 1.64 सबसे चीज जो अच्छे लगा company का इतना high level में जाने के बाद भी company का pure ratio एकदम ठीक ठाक level में है 31.5% company का return of equity लाजबाब है 25% 25% से भी ज्यादा और return of equity जो है 19% से भी ज्यादा company का book value देखिए 224 है और साती साथ company का industries pure ratio देखिए 41 है मतलब industries pure ratio से भी इस company का pure ratio ठीक ठाक level में देखने को मिल रहा है company के बाद करजा जोरूर है 6,000 करोड का मगर company का जो need income है annually 11,000 करोड तो इस company को अब debt free consider कर सकते है क्योंकि इसका earning इसके करजा से भी ज्यादा है company के पास cash भी जवदस्त है 17,800 करोड से भी ज़्यादा cash है debt तप equity ना के बरबर है company का promoter के पास 60% holding है earning पर share 42.5 रूपीज है हर parameter यहाँ पर positive है इस company के उपर में बहुत बहुत बढ़ा positive लेकर चल रहा हूँ आप भी इस company के उपर study करिए बहुत अच्छा खासा company है क्योंकि इसका हर parameter देखिए यहाँ पर कोई भी cons नहीं है कोई भी कोई भी cons नहीं है सारे के सारे parameter positive है debt free है debiden अच्छा खासा देते है company sales growth भी अच्छा है profit growth अच्छा है सारे के सारे चीज़ positive है तो इंडिया के देखिए से 4th largest IT sector company है ACL tech उससे पहले TCS है Infosys है विप्रो है ACL tech जिस तरह के से काम कर रहे है मुझे लगता है विप्रो अगर अच्छा खासा काम नहीं करेंगे तो उसको भी overtech कर सकते है तो इस तरह के से काम कर रहे है मुझे लगता है विप्रो को भी cost कर सकते है क्योंकि विप्रो का market capulation 3,81,000 है और इसका 3,63,000 है तो नजदीगी है कभी भी बाजी पलट सकते है और इस company का performance भी विप्रो से भी अच्छा खासा देखने को मिला है तो company का हर साल की profit loss के बारे में बात करूँ तो हर साल में company जबद दस profit growth किया है आपको हर साल में देखने को मिलेगा हर साल में company का profit growth हुआ है देखिए 2,000, 4,000, 6,000, 5,000, 8,000, 10,000, 11,000 इस तरिके से कुछ performance हुआ है हर साल में company profit को धीरे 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 करके growth कर रहा है तो इसलिए में बता रहा था इस company के उपर आपका नजरिया है तो आपको long term के लिए इसके उपर नजरिया रखना चाहिए short term के लिए रखेंगे तो बहुत सारे problem इसू हो सकते है मगर long term के लिए इस company आपको perfection बहुत अच्छा कासा दे सकते है क्योंकर देखिए इसका return देखिए आपको किस तरके से return मिला देख लिजिए 10 साल में 30% 5 साल में 26% 3 साल में 42% 1 साल में 27% देखिए मैं आपको return हमेशा हर stock में दिखाता रहता हो इसका मतलब यह नहीं बहुत सरे company तो 2000-3000 percentage का भी return एक साल में दे चुके है तो यह नहीं कहूंगा वो company में जाकर आप निवेस कर दीजेगा अगर company का हर parameter ठीक ठाक है अगर company का sales growth, profit growth सारे के सारे data positive में है उसके बाद आप return किस तरके से आपको दे रहा है उसके बाद देखना उससे पहले नहीं तो यहाँ पर देखिए return of equity भी बहुत सांदर है sales growth अच्छा खासा है मगर profit को थोड़ा सा काम है तीन साल में और current सिनारियों में तो company के जो आपको किस तरीके से dividend दिया वो भी आपको देखना चाहिए तो यहाँ पर देखिए company ने dividend जबदस बहुत बहुत बार आपको देखिए इतना बार dividend दे रहा है company अच्छा खासा dividend भी दे रहा है अभी तो फिलाल 2021 October मांद में देखिए साल भर कितना dividend देखिए बो भी आप देख लीजिए तो करीबन 36 रुपीज से भी ज़ादा आपको dividend मिला एक साल के अंदर मतलब इसका performance बहुत बहुत अच्छा खासा है 377 company बोनास भी देखिए कितने बार दिया 3 बार बोनास मतलब आपका fund कितना गुना हो चुके है आप खुद को पता नहीं 2007 में दिया 15 में दिया 19 में भी दिया buyback के बारे में बाद करूँ तो company javadas buyback भी यह पर लेके आते है तो पहले एक बारी buyback लेके आया है 2018 में तो सारे के सारे parameter आपके समने रख चुका हो company के shareholding pattern के बारे में बाद करूँ तो 60% promoter के पास 22% FIS के पास 12% DS के पास और government के पास भी छोटा मोटा हिस्सादरी है पबली के पास 4.88% है तो इस company के उपर आपको जुरूर फूकास होना चाहिए long term के लिए क्योंकि इसका बहुत बहुत अच्छा है इस company के उपर positivity जुरूर रखना company सिर्फ इंडिया के नहीं वाल्ड के भी six number poison में इसका ranking है six number poison में तो आसा करते हो सारे जानकर आपको मिल चुका है तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना दोस्तों को सेर करना और चैनल को सब्सक्रेबी करना मिलते हैं अगले स्टोक लगे तब तक लिए से सरी अपने ख्याल लगे बबाई